indore शहर में विगत लंबे समय से किन्नर समुदाय के बीच विवाद चल रहा है, जो थमने का नाम ना लेकर दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। विगत कुछ दिनों पहले द्वारकापुरी थाना क्षेत्र में दो किन्नर समुदाय के बीच जमकर विवाद हुआ, जिसमें दोनों ही पक्षों ने एक दूसरे पर गंभीर आरोप लगाए। इस विवाद के चलते मंगलवार को द्वारकापुरी किन्नरों द्वारा डी I जी जनसुनवाई में शिकायत की गई है, जिसमें उन्होंने नंदलालपुरा किन्नर समुदाय द्वारा किन्नरों पर हमला करना और उगाई के नाम पर डराने धमकाने का आरोप लगाया है।
ये नंदलालपुरा के लोग हैं और हम लोग indore के, प्रॉपर indore के लोग हैं। और हम हम लोग उनके साथ में रहते थे। जब उन लोगों ने इतना अत्याचार करा है, उनके अत्याचारों से हम लोग बहुत परेशान हो गए। तो हम लोग, देश भी आज़ाद हुआ पर हम लोग आज़ाद नहीं हुए थे। तो हम लोगों को इतना उन लोगों ने मार पीट, धाड़, एक टाइप के इंजेक्शन लगाना, इस टाइप के काम करते थे वो लोग। एक एक महीने तक बांध के रखते। आ, मेरे चेले को अभी उठा के ले गए हफ्ता भर, बीस तारीख के दिन, ग्यारहवें महीने में बीस तारीख के दिन ले गए, उसके बाल वील काट दिए।
वहीं नंदलालपुरा किन्नर समुदाय द्वारा द्वारकापुरी स्थित किन्नर समुदाय पर आरोप लगाया गया है कि उनके द्वारा शहर में अवैध वसूली की जा रही है। उनका कहना है कि इस मामले को लेकर उन्होंने indore S S P, collector, commissioner और अन्य आला अधिकारियों से कई बार शिकायत की है, लेकिन उनकी सुनवाई नहीं हुई। नंदलालपुरा किन्नर समुदाय का आरोप है कि द्वारकापुरी किन्नर समुदाय द्वारा उन पर आए दिन झूठे आरोप लगाए जाते हैं।
ये हमारा किन्नर समुदाय आज बरसों से चला आ रहा है और ये जो हमारा मकान है ना, ये होलकर महाराज के हाथ का दिया हुआ मकान है। आज हमारी पुश्तैनी मकान और पुश्तैनी लोग चले गए, हमारे लिए एक धर्मशाला, एक आश्रम, एक मठ बना के गए कि इसमें जो सच्चे लोग हैं, जो पूजनीय और जो पूजा के लायक है, जो सच्चे मन और सच्चे नेत्र, सच्चे नेचर के, जो दुनिया को अपना सके, दुआएं दे सके, लोगों के बीच जाके उनका भला कर सके, वो लोग यहाँ रह सकते हैं। ना कि ये कि जो चरस भेजे, गांजा भेजे, पुरुष पुरुष से गलत संबंध करे और उनके साथ गलत व्यवहार करे, लड़कियाँ सप्लाई करे, गंज सप्लाई करे, ये सब हमारे व्यवहार में नहीं है।
ये ये द्वार
और हम पे जो आरोप लगाया गया है कि ये इनको एच I we का इंजेक्शन दिया जाता है, ये गलत बात है, बिल्कुल बेशक ये गलत है। हाँ, और ये हमारे लोग नहीं है, ये हमारे नहीं है।
द्वारकापुरी वाले कौन लोग हैं ये?
इस मामले में कौन गलत है और कौन सही, यह जांच का विषय है, जिसको लेकर police प्रशासन द्वारा मामले की गंभीरता से जांच की जा रही है।